नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, जो कि आपके नेट पेपर वन के पीपल डेवलपमेंट एंड इन्वायरमेंट के पार्ट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। साथ ही साथ टीचिंग से जुड़े हुए जो अदर competitive exam है उनके लिए भी आज की वीडियो का टॉपिक महत्वपूर्ण रहेगा। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं आपके साथ मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के ऊपर। तो इससे जुड़ा हुआ जितने भी महत्वपूर्ण बिंदु हैं उस पर डिस्कस किया जाएगा, ताकि इससे जुड़ा हुआ कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है तो उसका आप हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर दे सकें। तो सबसे पहले हेडिंग के ऊपर हम चलते हैं। तो यहाँ पे आपका दो वर्ड है, मॉन्ट्रियल और प्रोटोकॉल। तो इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान केंद्रित करते हैं। देखिए मॉन्ट्रियल यहाँ पे जो है वो क्या है, ये कनाडा का एक शहर है। और प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल का मतलब हो गया आपका मसौदा, यानी किसी समस्या को सुलझाने के लिए आ, किसी तरीके को अपनाना या किसी नए तरीके का निर्माण करना, ठीक है, या नीतियाँ बनाना। तो यहाँ पे किस समस्या के लिए ये प्रोटोकॉल है, तो ये ओजोन लेयर के जो क्षरण है, ठीक है, उसको देखा जाए रोकने के लिए ये आपका प्रोटोकॉल वर्क करता है। और क्या करता है, रोकता है ऐसे गैसों के उत्पादन को जो ओजोन परत को नुकसान पहुंचा रही है। तो मॉन्ट्रियल जो आपका शहर है, यहाँ पे विश्व के बहुत सारे कंट्री के जो पर्यावरण से जुड़े हुए लोग हैं उनको इकट्ठा किया जाता है और कहा जाता है कि आप लोग सहमति बनाइए और ओजोन लेयर के जो क्षरण में जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले गैसें हैं उनको अपने कंट्री में क्या किया जाए, रोका जाए, खत्म किया जाए। तो ये आपका मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का मेन देखा जाए तो पॉइंट निकल के आता है। अब देखिए सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे डिस्कस करते हैं। देखिए कहा क्या, ओजोन परत को नष्ट करने वाले सीएफसी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस को रोकने के लिए उन्नीस सौ सत्तासी में एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता किया गया जिसे मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कहते हैं। ठीक, एक आसान शब्दों में अब आपको यहाँ पे पता चल गया कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या है। आगे क्या आ गया है कि यह पहली अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसमें ग्लोबल वार्मिंग की दर को सफलतापूर्वक धीमा किया गया। तो आपको याद रखना है कि यह पहली अंतर्राष्ट्रीय, ठीक है, आपका ट्रीटी है जिसमें ग्लोबल वार्मिंग की दर, ग्लोबल वार्मिंग क्या है, यानी कि जो पृथ्वी का तापमान, ठीक है, जो बढ़ रहा था, कहा, कहा गया है कि उसकी दर को सफलतापूर्वक धीमा किया गया। और कहा गया है कि यह एक वैश्विक समझौता है जिस पे हस्ताक्षर अभियान जो चला, एक सौ सत्तासी देशों ने अपने हस्ताक्षर अभियान के दौरान हस्ताक्षर किए। और हस्ताक्षर कब होता है, आपके 16 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी को।
तथा जब यह हस्ताक्षर हो जाता है एक सौ सत्तासी देशों के सहमति के साथ, तो उसके बाद 1 जनवरी उन्नीस सौ नवासी को यह समझौता, ये आपका जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है वो क्या होता है, इफेक्ट में आ जाता है या प्रभाव में आ जाता है। और इसका मुख्य उद्देश्य जो है वो ओजोन परत को नुकसान पहुंचाने वाले जो रासायनिक पदार्थ हैं, ठीक है, उनको वातावरण से कम करना तथा रासायनिक पदार्थों के उत्पादन और उपभोग, यानी कि इसको, इसका प्रोडक्शन भी ना हो और इसका क्या करें हम उपयोग भी ना करें, ठीक है, उन दोनों में कमी लाना था, लाना है। अब आपको थोड़ा सा फोकस कराते हैं ओजोन लेयर के ऊपर। तो देखिए ओ थ्री ओजोन लेयर, ठीक है, ऑक्सीजन के तीन आपके परमाणुओं से मिलकर बना होता है और यह वायुमंडल में पाई जाने वाली एक नेचुरल गैस है, ठीक है। और इस गैस का जो टोटल हंड्रेड परसेंट है, इसका टेन परसेंट अवेलेबल है आपके क्षोभ मंडल में और बचा हुआ नाइन्टी यानी कि नब्बे परसेंट भाग इसका उपस्थित है कहाँ पे, समताप मंडल में। और यही समताप मंडल की नाइन्टी परसेंट जो गैस है, ठीक है, इसी को हम क्या कहते हैं, ओजोन लेयर कहते हैं, ठीक है, ओजोन लेयर हम इसी को कहते हैं। और सूर्य से आने वाली जो हानिकारक यूवी अल्ट्रावायलेट किरण है उसको यह धरती पे आने से रोकती है। और इसी क्या है, ओजोन परत का जो नाश हो रहा था, देखिए हास हो रहा था, ठीक है, इस ओजोन लेयर में छिद्र हो गई थी और उसी को रोकने के लिए क्या किया गया, इस प्रोटोकॉल में सहमति बनी और कहा गया कि अपने अपने कंट्री में जाके आप क्या करेंगे, इसको नुकसान पहुंचाने वाली जो प्रमुख गैस आपका सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, इसके उत्पादन और उपभोग पे जल्दी से जल्दी रोक लगाना है। अब चलते हैं आगे के बिंदुओं के ऊपर। देखिए कहा गया है कि इस मसौदे के अंतर्गत सीएफसी का उत्पादन विकसित देशों में सन 2000 तक पूरी तरह रोकना, साथ ही विकासशील देशों में 2010 तक रोकना या प्रतिबंधित करना इसके अंतर्गत कहा गया। यानी कि जो विकासशील देश हैं, ठीक है, उनको टेन ईयर का और रिलीफ दिया गया, यानी कि उनको 2010 तक कहा गया कि आप अपने यहाँ से क्या करना है, सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस को एकदम से ख़त्म कर देना है, रोक देना है, वहाँ पे कोई भी उत्पादन प्रोडक्शन नहीं होगा जहाँ पे ये सीएफसी गैस उपयोग में लाया जाएगा जो उत्सर्जन करेगा। और साथ ही साथ कहा गया जो विकसित देश हैं उनको 2010 में ही अपनी कंट्री में इनको प्रतिबंधित कर देना है। अगला पॉइंट है कि 2010 में इस प्रोटोकॉल का एजेंडा एचसीएफसी को फेड आउट करना है।
अब एच सी एफ सी क्या है, तो, तो यह इस, इसको हम कहेंगे हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन, और इसका उपयोग ठंडे, ठीक है, और आपका प्रति शीतन अनुप्रयोगों और फोम उत्पादनों के उत्पादन का जहाँ पे निर्माण होता है वहाँ पे H C F C gas का उपयोग होता है। और फेड आउट का मतलब है कि धीरे धीरे कम करते हुए इसका देखा जाए उत्सर्जन या कहा जाए उपयोग एकदम जीरो कर देना है। अगला पॉइंट देखिए, कहा गया है कि अक्टूबर 2018 में इस प्रोटोकॉल में कुछ संशोधन किया गया जिसे किगाली समझौता कहा गया, और किगाली जो है वो आपके रवांडा की राजधानी है। आगे जो पॉइंट है उसमें कहा गया इस प्रोटोकॉल के समर्थन के जो समर्थक हैं उनके अनुसार कहा गया है कि अगर इस समझौते का पालन किया गया तो 2050 तक, 2050 तक ओजोन जो परत का जो क्षरण हो चुका है उसको पुनः फिर से रिकवरी किया जा सकता है, अगर इसका इस प्रोटोकॉल में जो भी चीज़ें बताई गई उसका सही से अपनी कंट्री में लोग जाके लागू करेंगे तो। तो ये चीज़ें आपका हो गया मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से संबंधित, ठीक। तो आज के वीडियो हमें लगता है यहीं पे वीडियो समाप्त करते हैं, ज़्यादा आपका टाइम नहीं लेते हैं, क्योंकि जब हम देखते हैं टेन मिनट से ऊपर वीडियो होते हैं, ठीक है, टाइम ड्यूरेशन के, तो आपका जो है रुझान कम हो जाता है उस वीडियो में, ठीक। तो चलिए वीडियो में यहीं तक अपनी बातों को समाप्त करते हैं, और इससे जुड़ा हुआ कोई भी अदर आपको इन्फॉर्मेशन लेना है कमेंट करिएगा। अब जब तक जब तक कि नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट नहीं लाते हैं तब तक के, के लिए thanks for watching educational channel, और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।